हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Reena और मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। तो बहुत ही खस्ता और मुँह में घुल जाने वाले शक्करपारे वो भी बनाए हैं किससे? गेहूँ के आटे से। बिना किसी मैदे के आप इस दिवाली बनाएँगे ये वाले शक्करपारे। सारे टिप्स और ट्रिक्स फॉलो करेंगे तो बिगनर्स भी बिल्कुल परफेक्ट शक्करपारे बना पाएँगे। तो सबसे पहले लिया है ग्राइंडिंग जार, उसमें डाल देंगे चार चम्मच सूजी। नाश्ता करने वाला थोड़ा सा जो बड़ा चम्मच होता है ना, उसी से मैंने लिया है। उसके बाद हमने लिया है आधा कप चीनी और दोनों को एक साथ अगर ग्राइंड करेंगे तो काफ़ी अच्छे से ग्राइंड हो जाएगी। तो दोनों का एक फ़ाइन हमने पाउडर बना लिया है। ये देखिए, बहुत ही अच्छा सा फ़ाइन सा पाउडर बन गया है इसका। अब हम इसको साइड में रख देंगे और एक बाउल लेंगे। अब हम उसमें डाल देंगे दो कप गेहूँ का आटा। हम गेहूँ के आटे से बना रहे हैं तो आटा तो लेंगे ही ना। तो यहाँ पर हमने ले लिया है दो कप गेहूँ का आटा और जो चीनी और सूजी हमने ग्राइंड करके रखी थी वो भी हम इसी के अंदर मिक्स कर देंगे। और उसके बाद लेंगे हम आधा पिंच मतलब एक पिंच या आधा पिंच नमक डाल देंगे। इससे क्या है, स्वीटनेस थोड़ी सी बैलेंस हो जाएगी। और सारे ड्राई इंग्रेडिएंट को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ड्राई ही। उसके बाद मैंने लिया है मेल्टेड घी। यहाँ पर मैंने आधा कप लिया है, लेकिन पूरा आधा कप नहीं लगेगा। आधे कप में से भी आधा घी ही इसके अंदर लगेगा। तो हमें ज़्यादा मोयन भी नहीं डालना है, क्योंकि उससे क्या होगा, अगर हम ज़्यादा मोयन डाल देंगे तो हमारे जो शक्करपारे हैं वो बहुत ज़्यादा नरम पड़ जाएँगे और हमारे शक्करपारे कढ़ाई में जो फ्राई करेंगे तब बिखर भी सकते हैं। तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना है आपको। आधे कप मैंने जो लिया है उसमें से आधा घी ही लगा है, आधे कप में से आधा, यानी आधे में से आधा और थोड़ा सा हल्का सा ऊपर, बस इतना सा ही लगा है। तो यही आपको देखकर देखिए इस तरीके से बहुत ज़्यादा मोइन नहीं डाला है। देखिए इस तरीके से हमारी जो मुट्ठी है वो बन रही है, लेकिन थोड़ी सी ड्राई ड्राई है है ना। अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी। तो मैंने लिया है एक कप पानी। जिस आटे से मैंने जिस कप से मैंने सॉरी आटा लिया था, उसी कप से मैंने एक कप पानी लिया है, लेकिन पानी उसमें से बच जाएगा, पूरा नहीं लगेगा। हमें थोड़ा सा टाइट डो लगाना है, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं लगाना है। पूरी या पराठे से थोड़ा हल्का सा टाइट लगाना है, क्योंकि हमने इसमें डाली है सूजी। अब हम इसको रखेंगे रेस्ट करने के लिए। अब देखिए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं और अगर सूजी की वजह से आपका आटा अगर थोड़ा सा ज़्यादा ड्राई हो जाए तो आप पानी के छींटे देकर उसको मसल लीजिएगा, तो वो आटा बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। तो लेकिन मेरा आटा बिल्कुल परफेक्ट है, तो मैं इस तरीके से इसको रोल कर लूँगी और हम इस तरीके से इसके दो पार्ट कर लेंगे। देखिए ये मैदे से बनाने से अच्छा है कि हम अगर आटे से हमारे जो शक्करपारे हैं वो बनाएँगे तो नुकसान भी नहीं करेंगे और काफ़ी हेल्दी वर्जन भी होगा ये इसका। तो ये बॉल को इस तरीके से हाथों से घुमा घुमा कर दबा दबा कर बनाइएगा ताकि सारे क्रैक्स पहले ही ख़त्म हो जाए और उसके बाद हम अब इसको बेल लेंगे। हम जो नमक पारे बनाते हैं वो हम थोड़े पतले बनाते हैं, लेकिन जो शक्कर पारे बनाते हैं वो थोड़े मोटे बनाते हैं। आपने देखा होगा हलवाई की दुकान पर, बस उसी साइज़ के हमको आज शक्कर पारे यहाँ बनाने हैं। तो हम उसके लिए एक थोड़ी मोटी रोटी बेल लेंगे। देखिए इसकी थिकनेस, इतनी मोटी रोटी आपको बेलना है, इससे शक्कर पारे की जो शेप है काफ़ी अच्छी आएगी, एकदम स्क्वायर शेप में वो कट कर तैयार हो जाएँगे। तो साइड के एजेस में निकाल दूँगी ताकि हम फाइन कटिंग कर सकें। और हम देखिए इतनी इसकी चौड़ाई रखेंगे और इतनी ही बराबर मतलब स्क्वायर शेप सभी को पता है ना कैसा होता है। बस स्क्वायर शेप में हम ये शक्कर पारे हैं, इनकी कटिंग करेंगे। यहाँ पर देखिए साइड से थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है तो मैं इसको निकाल दे रही हूँ। अब हम इधर से भी इसी तरीके से इसको काट लेंगे तो हमारे शक्कर पारे हैं वो परफेक्टली कट कर तैयार हो गए हैं। बस इस समय मैंने घी भी, सॉरी, तेल भी गरम रख दिया था <laughs> तो हमारा तेल है वो भी हल्का मतलब गरम हो चुका है। अब देखिए शक्करपारे बिल्कुल चिपक नहीं रहे हैं आपस में। अगर आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये चिपके हुए हैं तो ये तेल में जाकर छूट जाएँगे, उसमें टेंशन लेने या घबराने वाली कोई बात नहीं है। देखिए फटाफट से टूट रहे हैं और देखिए इस शेप में हमारे जो शक्करपारे हैं इसी शेप में बाज़ार में मिलते हैं और बिल्कुल बाज़ार वाले, हलवाई की दुकान वाले आज हम घर पर बनाकर तैयार करेंगे। तो तेल हमारा जो है वो गर्म हो चुका है, लेकिन उसको चेक करने के लिए हम इसमें डाल देंगे एक आटे की छोटी सी बॉल डाल देंगे। तो देखिए हमारा जो तेल है वो परफेक्ट इसी तरीके का होना चाहिए। अगर आप इससे ठंडे तेल में अगर शक्करपारे डाल देंगे तो वो बिखर जाएँगे। हम, मैंने अधिक अक्सर वीडियोस में देखा है कि शक्करपारों को लो मीडियम फ्लेम पर चलाइए या फिर हल्के गरम तेल में डालिए, लेकिन ऐसा नहीं है। ज़्यादा हल्का गरम तेल होगा तो शक्करपारे उसमें जाकर तेल को पीते हैं और वो और ज़्यादा फूलते हैं और वो उसमें एक स्टेज पर जाकर एक पॉइंट पे जाके बिखर जाते हैं। लेकिन अगर हम हल्के गरम से थोड़ा ज़्यादा गरम तेल रखेंगे तो हमारे शक्करपारे के ऊपर तुरंत से एक कोटिंग बन जाएगी। उसके बाद हम हमारी जो आँच है उसको कम कर सकते हैं। जब उसमें एक ऊपर जो परत है उसकी थोड़ी सी वो सिकने लग जाए तो हम उसकी आँच को कम करके और फिर हम उसको लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे और लाइट गोल्डन कलर आने के बाद हम उसको स्पैचुला से चलाएँगे। उसके पहले हम उसको एक चम्मच की मदद से इधर उधर हिलाएँगे ताकि हमारे जो शक्कर पारे हैं वो टूटे नहीं। अब देखिए इसको स्पैचुला से मैं चला रही हूँ तो कुछ भी नहीं हो रहा है और ये लाइट गोल्डन कलर के हो गए हैं तो इनको हम निकाल लेंगे। बस इसी तरीके से आपको शक्करपारे फ्राई करने हैं, आपको हल्के गर्म तेल में नहीं डालना है, तेल थोड़ा सा गर्म होना चाहिए और हम उसे पहले ही चम्मच से ही चलाएँगे, स्पैचुला से नहीं चलाएँगे। तो देखिए जो शक्करपारे हैं वो बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हैं। ये क्रैक से इसका साइन है कि हमारे जो शक्करपारे हैं वो बिल्कुल परफेक्ट खस्ता है और मुँह में घुल जाने वाले हैं। देखिए मैं इसको आपको तोड़कर दिखा रही हूँ, इनने बिल्कुल भी तेल नहीं पिया है। तो बिगनर्स अगर इसी तरीके से शक्करपारे बनाएँगे तो बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अगर आप चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आप कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो इसी तरीके की आसान सी रेसिपीज़ के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.